लोग जान रहे हैं कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर के ऊपर Cruise Oil के प्राइजेस बेतहाशा तरीके से दर से टूट रहे हैं और उस हिसाब से हमारे देश के अंदर पेट्रोल, डीजल, एलपीजी, सीएनजी इन सब की कीमतें उसी हिसाब से कम होनी चाहिए, क्योंकि अब हमारे देश के अंदर पेट्रोल और डीजल और पेट्रोल संबंधित उत्पादन, उत्पाद जो हैं वो सबके सब मार्केट के साथ में लिंक कर दिए गए। आप सबके सब लोग जानते हैं कि जब रेट बढ़ते थे, जब रेट बढ़ते अंतर्राष्ट्रीय पेट्रोल उत्पाद के, तो हमारे देश के अंदर साथ-साथ में पेट्रोल और डीजल के, एलपीजी के, सीएनजी के रेट भी साथ-साथ में बढ़ जाते थे। लेकिन जब कम होते हैं तो फिर कम साथ में उस हिसाब से क्यों नहीं होते? आज अगर जब मैं सुबह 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 जब मैंने नेट के ऊपर इसकी कीमतें देखनी, देखनी शुरू करी तो उस वक्त पैंतीस डॉलर से थोड़ा सा ज्यादा ब्रेंट जो Cruise Oil के रेट्स हैं वो थे। अभी मैंने विनीत जी से कंफर्म करा तो वो जो 35 से ज्यादा थे वो अब 35 से भी कम 34.9 हो गए। तो इस तेजी से कम हो रहे हैं, लेकिन हमारे देश के अंदर उस हिसाब से कम करने की जगह हमारी सरकार लोगों को फायदा पहुंचाने की जगह खुद फायदा, अपना मुनाफा, अपना, अपना पैसा कमा रहे हैं और लोगों के जेब के ऊपर बोझ कम होना चाहिए, वो कम नहीं हो रहा है। मैं आप लोगों से बताना चाहता हूं कि ये पैंतीस डॉलर के आसपास का जो क्रूड का मूल्य था, ये हमारे देश के अंदर मई जून, जून जुलाई 2004 में हम लोगों के उस वक्त जून जुलाई 2004 के अंदर अंतर्राष्ट्रीय तेल का मूल्य पैंतीस डॉलर के करीब था। और मैं आप लोगों को, हम लोगों ने पुराने आंकड़े निकाले हैं, मैं बताना चाहता हूं कि 2004 जून के अंदर दिल्ली के अंदर डीजल थे, डीजल का रेट था बाईस रुपए चौहत्तर पैसा पर लीटर और पेट्रोल का था पैंतीस रुपया इकहत्तर पैसा पर लीटर और एलपीजी था दो सौ इक्यासी रुपया साठ पैसे पर सिलेंडर। तो जो डीजल बाईस रुपए चौहत्तर पैसे हमारी सरकार इसी, इसी Cruise Oil की कीमत के ऊपर बेचती थी, आज उससे लगभग तीन गुना ज्यादा डीजल बासठ रुपया इक्यासी पैसे के ऊपर बाईस रुपए की जगह बिक रहा है और पेट्रोल डबल हो गया है, लगभग पैंतीस रुपया इकहत्तर पैसे पेट्रोल हमारे टाइम के ऊपर इसी Cruise Oil की प्राइस पे बिकता था और अब पेट्रोल बढ़ करके सत्तर रुपए चार पैसे हो गया। और एलपीजी जैसे मैंने दो सौ इक्यासी रुपए कहा, आज की डेट के ऊपर एलपीजी की कीमत आठ सौ अट्ठावन रुपए एलपीजी की कीमत है। तो ये तीन तीन चार चार गुना, दो दो गुना जो डीजल, पेट्रोल और एलपीजी के जो प्राइजेस बढ़ रहे हैं, ये प्राइजेस क्यों बढ़ गए, जबकि अंतर्राष्ट्रीय खुदरा मूल्य, अंतर्राष्ट्रीय तेल की मूल्य आज उसी रेट के ऊपर है जिस रेट के ऊपर 2004 जून जुलाई के अंदर था। सरकार से हम ये जानना चाहते हैं। यही नहीं, इसके ऊपर आज एक्साइज भी और तीन रुपया बढ़ा दिया गया। कम करने की जगह, लोगों को आगे इसका फायदा देने की जगह सरकार ने इसके ऊपर आज एक्साइज तीन रुपया बढ़ा दिया है। एक रुपया पर लीटर पेट्रोल और डीजल के ऊपर रोड सेस के तौर के ऊपर बढ़ा दिया गया। अब सरकार का यह मानना है कि इस अकेले इससे लगभग चालीस हजार करोड़ का सरकार को मुनाफा एक साल के अंदर होगा। चालीस हजार करोड़ का मुनाफा अकेले इस कदम से होगा। हैरानी की बात यह है कि कल ही डॉक्टर नीलेश शाह, जो पीएम के इकोनॉमिक एडवाइजरी काउंसिल के मेंबर हैं, उन्होंने कहा है कि जो अभी अंतर्राष्ट्रीय खुदरा मूल्य की कीमत जो कम हुई है, Cruise Oil की जो कीमत कम हुई है, उससे सरकार को 3.4 लाख करोड़, तीन लाख चालीस हजार करोड़ रुपए का सरकार को केवल अभी फायदा हुआ। ये चालीस हजार करोड़ रुपया तो अलग है, लेकिन अभी तक के कल ही इससे पहले डॉक्टर नीलेश शाह का यह मानना है कि 3.4 लाख करोड़ का सरकार को ऑलरेडी फायदा, फायदा सरकार को पहुंच चुका है। तो बड़ी हैरानी की बात है कि यह सरकार जो जनता को, जनता का ध्यान रखने के लिए अपने आप को कह करके सत्ता में आई थी, महंगाई कम करने के नाम पे सत्ता में आई थी, उस सरकार ने 2014 में नौ रुपया अड़तालीस पैसे प्रति लीटर एक्साइज था पेट्रोल पे, जो बढ़ करके बाईस रुपये अट्ठानवे पैसे हो गया। डीजल के ऊपर तीन रुपया छप्पन पैसे एक्साइज था, जो कि लगभग पांच छह गुना बढ़ करके अट्ठारह रुपये तैंतीस पैसे हो गया है। तो इतनी बड़ी तादाद के अंदर एक्साइज ड्यूटी जो बढ़ाई जा रही है, ये बड़े दुख की बात है। और जो इंटरनेशनल प्राइसेस जब कम हो रहे हैं तो उसका फायदा लोगों को तक के नहीं पहुंचाया जा रहा है। इससे नुकसान क्या है? इससे सबसे बड़ा नुकसान हमारे किसानों को है, इससे छप-, सबसे बड़ा नुकसान हमारे ट्रांसपोर्टर्स को है, इससे सबसे बड़ा नुकसान आप सब लोगों को है। अभी हम आपको कैलकुलेट करके बताएंगे कि जब अगर आप लोग अपनी मोटरसाइकिल के अगर 10-12 लीटर एक बार में 10 लीटर अगर मान लीजिए कि, अ, होगा तो आप ये मान करके चलें कि तीन सौ तिरतालीस रुपए आप फालतू दे रहे हैं सरकार को। और स्कूटर अगर पांच लीटर का है तो उसमें आप मान के चलें हर बार जब आप टैंक फुल कराएंगे तो एक सौ इकहत्तर रुपए आप फालतू दे रहे हैं। तो इतना पैसा आपसे फालतू ये सरकार ले रही है, ये हम आपसे कहना चाहते हैं। सेम इतने ही इंटरनेशनल Cruise Oil प्राइसेस के ऊपर हमारी सरकार के टाइम पे जो पेट्रोल के रेट्स थे, आज मोटरसाइकिल पे हर बार जब आप जमा आप करते हैं लगभग साढ़े तीन सौ रुपए मोटरसाइकिल के ऊपर और स्कूटर के ऊपर एक सौ इकहत्तर रुपए। स्कूटर के ऊपर अगर पांच लीटर की टंकी, मोटरसाइकिल की हमने एवरेज दस लीटर की टंकी कर ली है। और अगर गाड़ी का ले लें तो गाड़ी के अंदर चालीस लीटर के हिसाब से लगभग चौदह सौ रुपए पर लीटर पर, पर टैंकी फुल कराने का लगभग चौदह सौ रुपए गाड़ी का हर बार जो है आप फालतू सरकार आपसे आपकी जेब का जेब पे डाका डाल रही है। ये एक मोटा मोटी हम लोग आपको हिसाब बताना चाहते हैं। ये सरकार ने हम लोगों के लिए, साधारण जनता के लिए ये सरकार ने किया है। तो अब हमारी मुख्यतः तीन मांगे। सबसे पहले तो जो इंटरनेशनल Cruise Oil प्राइसेस हैं इसका फायदा सीधे सीधे लोगों को मिलना चाहिए और एकदम से लगभग चालीस प्रतिशत प्राइसेस कम हो जाने चाहिए एकदम, और फिर धीरे धीरे करके इंटरनेशनल लेवल पे जैसे मैंने कहा कि जो हमारे दो हज़ार चार मई जून में जून जुलाई के रेट्स थे वैसे होने चाहिए, लेकिन एकदम से इमीडिएटली चालीस परसेंट तो पेट्रोल और डीजल के प्राइसेस एकदम से सरकार को कम करने चाहिए। दूसरा, पेट्रोल और डीजल को जीएसटी के अंदर लेकर के आया जाना चाहिए। और तीसरा, जो एक्साइज ड्यूटी और कस्टम के अंदर जो दो हज़ार चौदह से जैसे मैंने कहा कि इसको बढ़ा करके जो किया गया है, जैसे नौ रुपये अड़तालीस पैसे पेट्रोल के ऊपर एक्साइज बढ़ा करके बाईस रुपये अट्ठानवे पैसे कर दिया गया है, डीजल पे तीन सौ, तीन रुपये छप्पन पैसे से बढ़ा करके अठारह रुपये तैंतीस पैसे पे कर दिया गया है। इसको वापस दो हज़ार चौदह के लेवल के ऊपर लेकर के आया जाए। जिस जितना पैसा हमारी सरकार के समय पे एक्साइज लगता था उतना ही पैसे अब वापस होना चाहिए। तो ये तीन मुख्य मांगे हमारी हैं। एक तो एकदम से चालीस परसेंट रेट्स कम कर दिए जाएं, दूसरा जीएसटी में लेकर के आया जाए, और तीसरा जो एक्साइज ड्यूटी है वो दो हज़ार चौदह के लेवल पे लेकर के आया जाए जिस वक्त हमारी सरकार थी, जितना हम लोग चार्ज करते थे। धन्यवाद।
आप लोगों के सवाल हो इस मुद्दे से संबंधित पहले?
अगर माकन साहब, अगर सरकार नहीं करती है तो अगला कदम congress का क्या होगा? क्योंकि सरकार।
तो अपनी बातों पर अड़िग है।
नहीं, हम लोगों का एक, जैसे हम सशक्त और सजग विपक्ष हैं, पार्लियामेंट के अंदर और पार्लियामेंट के बाहर हम लोग इसको, इस आवाज़ को और उठाएंगे, बुलंद करेंगे और इस मांग को आगे अंजाम तक लेकर के जाएंगे। तो ये एक तरीके से एक पहला कदम है, क्योंकि आज ही सुबह सरकार ने एक्साइज बढ़ाया है। जैसे मैंने कहा लगभग चालीस हज़ार करोड़ रुपया सरकार और फालतू कमाना चाहती है, बावजूद इसके कि तीन लाख चालीस हज़ार करोड़ ऑलरेडी सरकार कमा चुकी है। तो ये बात लोगों तक हम पहुंचाएंगे और सरकार के ऊपर जो भी लोकतांत्रिक तरीके से दबाव होता है उसको हम पार्लियामेंट के अंदर और बाहर हम लोग दबाव बनाएंगे।
लेकिन सर सरकार तो कह रही है कि जो तीन रुपया बढ़े हैं उस पर ग्राहकों के ऊपर इसका असर नहीं होगा।
बिल्कुल ग्राहकों ग्राहकों को फालतू नहीं देना पड़ेगा, लेकिन ग्राहकों को कम क्यों नहीं किया जा रहा? जब अंतर्राष्ट्रीय खुदरा मूल्य के साथ में उसको लिंक किया गया है तो तब भी ग्राहकों को उतना ही क्यों देना पड़े? हम यही तो सवाल पूछ रहे हैं, उतना ही पैसा क्यों देना पड़े, कम क्यों नहीं देना पड़े? सरकार कहती है उतना ही देना पड़ेगा, हम वही तो कह रहे हैं भाई उतना ही क्यों देना पड़े? जब इंटरनेशनल प्राइसेस कम हुए तो उसको कम करिए।
सर इसी से जुड़ा एक सवाल और है, सरकार ये भी कह रही है कि जो ये पैसे आएंगे तो समाज कल्याण में हम खर्च करेंगे।
तो लोगों का कल्याण सीधे ही पैसे देकर के उनको क्यों नहीं किया जा रहा? जो पैसे सीधे आपकी जेब में मिलेंगे उससे बड़ा कल्याण क्या हो सकता है? समाज सब लोग हम लोग हैं, हमारे किसान हैं जो कि डीजल पंप सेट्स का इस्तेमाल करते हैं, हम लोग हैं जो कि हम लोग अपने गाड़ियों के अंदर, स्कूटर्स में, सब में इस्तेमाल करते हैं। तो समाज कल्याण क्या होता है? जो पैसा सीधे लोगों के पास में सीधे पहुंच रहा है उस पैसे से बड़ा कल्याण क्या हो सकता है? और लोगों के खुद के हाउस होल्ड्स की जो इनकम है वो कम हो रही है, महंगाई बढ़ रही है। तो ऐसे समय के ऊपर जब पेट्रोल के प्राइसेस कम करके लोगों को फायदा पहुंचाया जा सकता है, लोगों की हाउस होल्ड इकोनॉमी ठीक करी जा सकती है, तो वो सरकार कहती कि नहीं जी हम लोग नहीं करने देंगे।
तो एडजस्ट डीजल वाला ये अगर डीजल यूज़ करते हैं कार ये
हम्म? हम आपको एक आ, आ, सेट बना करके दे देंगे कि आ, आ, गाड़ी और स्कूटर्स में कितना एक बार में बढ़ने के ऊपर कितना आ, भरने पे कितना आप लोगों को एक्स्ट्रा देना पड़ेगा।
सर इससे अलग मुद्दे पे सवाल है।
हाँ,
सर नवजोत सिंह सिद्धू का एक वीडियो आया है, वो कह रहे हैं कि पंजाब में पिछले चार पाँच साल से कुछ चार पांच लोगों ने ही कब्जा कर रखा है सत्ता पर और अब वो उसमें कुछ बदलाव ला देंगे, लोगों से अब वो मिलना जुलना शुरू करेंगे।
मैं आ, हम हमारे अपने पंजाब के इंचार्ज से एक बार बात करके हम लोग कोशिश करते हैं इसके बारे में आपको हम लोग अलग से आ, इसके ऊपर करवाएं, क्योंकि ये पंजाब आ, आ, से संबंधित है, तो पंजाब के हमारे जो इंचार्ज हैं उनसे बात करके प्रणव जी उनसे डायरेक्ट उनसे कहलवाएंगे या खुद कुछ हम लोग कहेंगे।
सर दूसरा सवाल ये है मध्य प्रदेश से है कि मध्य प्रदेश की सियासत को लेकर क्या कहना चाहते हैं आप कि जो चल रहा है ड्रामा अभी तक लगातार फ्लोर टेस्ट की मांग की जा रही है, विधानसभा को बंद करने की मांग की जा रही है, क्या कहेंगे?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी की ये शुरू से ही साजिश रही है। मध्य प्रदेश अकेले में क्या, इससे पहले और जगहों के ऊपर भी हमारी जो चुनी सरकारें हैं उसको अस्थिर करना भार-, भारतीय जनता पार्टी का एक काम करने का तरीका है जो लोगों के सामने बेनकाब हो रहा है। अब, अ, जो है विधायक जो उनके रिश्तेदारों को, उनके पिता को भी विधायकों से ना मिलने दिए जाना और उसके अंदर जो है राज्य तंत्र का इस्तेमाल करना, इससे ज्यादा बड़े दुख की और शर्म की क्या बात हो सकती है। तो, अ, हम लोगों को, अ, पूरी उम्मीद है कि congress मध्य प्रदेश के अंदर हमारी सरकार पूरी तरीके से स्थिर है और जो मेजॉरिटी चाहिए हमारे पास पूरी मेजॉरिटी मध्य प्रदेश में है।
अच्छा माकन साहब, जिस तरह से मध्य प्रदेश की स्थिति है, ये आपका राजस्थान में bjp ने दूसरा कैंडिडेट को उतार दिया है जो अशोक गहलोत एंड सचिन पायलट के बीच।